गोल्ड मेडिल जीतने के बाद भारत के टीम ने अफगानिस्तान और बंगलादेश की टीम के साथ कुछ ऐसा किया जिसे देख पूरी दुनिया भारत को सलाम ठोक रही है। जेहां दोस्तो एशियन गेम्स में भारत के टीम ने गोल्ड मेडल जीत कर तो सब का दिल जीता है। वहीं बाद में मेडल प्रेजेंटेशन के बाद टीम इंडिया के खिलाडियों ने अफगानिस्तान और बंगलादेश के खिलाडियों को बुलाकर कुछ ऐसा किया जिसे आपने शायद ही कभी देखा हूँ। इस वाकिया ने सभी के दिल को जीत लिया। खुद अफगानिस्तान के कप्तान गुलबदी नईब ने इस पर बात करते हुए भारत ये टीम को सलाम ठोका है। जेहां दोस्तों बताएंगे आपको क्या है पूरी खबर तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखें। और अगर आप भी टीम इडिया के गोल्ड मेडल जीतने से खुश हो तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दे। दोस्तों एशियन गेम्स में भारत ने मैंस क्रिकेट में भी गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। आज भारत और अफगानिस्तान के बीच फाइनल मैच खेला गया हाला कि बारिश के चलते ये मैच पूरा नहीं हो सका और मैच को रद किया गया। लेकिन फिर भी भारत ने गोल्ड मेडल जीत लिया। बता दें कि इस मैच में भारत ने टॉस्त जीत कर पहले गेंद बाजी करने का फैसला गया। प्रेंटेशन के बाद भारत के सभी खिलाड़ी काफी भावुक दीखे जब उन्हें गोल्ड मैडल पिनाया गया तब उनके चेहरे पर खोशी देखने लायक थी। खास करके रिंकु सिंग काफी जादा भावुक नजर आये। वहीं इसके बाद भारती खिलाड़ी ने अफगानिस्तान और बंगलादेश के लिए एक दिल जीतने वाला जेस्चर किया। जहां फोटू सेशन के दोरान कप्तान रितुराज का एकवार्ड और सभी भारती खिलाड़ियों ने बड़ा दिल रखते हुए सिल्वर और ब्रॉंज मेडल विजेता अफगानिस्तान और बंगलादेश की टीम को अपने साथ फोटू खिचवाने के लिए बुलाया। पहले तो अफगानिस्तान के खिलाड़ी मना कर रहे थे लेकिन फिर भारती खिलाड़ियों के कहने पर सभी एक साथ फोटू खिचवाने के लिए साथ आ गए। भारती खिलाड़ियों के इस जेस्चर ने सभी का दिल जेत लिया। हमारे दिल को छू लिया। हमने हमेशा देखा है कि गोल्ड मैडल वाली टीम सब से उपर रहकर फोटू खिचवाती है। हालकि भारत ने ऐसा कुछ किया नहीं। उन्होंने दोनों टीम को बीच में बुलाकर एक साथ फोटू खिचवाया। इसने हम सब के दिल को छू लिया। ये दिखाता है कि भारत का दिल कितना बड़ा है। वहीं हम गोल्ड मैडल नहीं जीत पाए। इससे निराज जरूर थे। लेकिन जो टीम इंडिया ने प्यार दिखाया उसने हमें फुश कर दिया। और भारतिय टीम ही इस गोल्ड मैडल को डिजर्व करती है। क्योंकि वह एक मजबूट टीम है और उन्होंने इस पूरे टूर्नमेंट में शानदार प्रदर्शन किया है। दोस्तो भारति की टीम ने अफगानिस्तान और बंगलादेश के लिए ऐसा कर सभी का तो दिल जीता ही है। लेकिन जो बयान अफगानिस्तान के कप्तान गुलबदी नईब ने भारत पर दिया उसने भी सब के दिल को छू लिया। दोस्तो आप इस पर क्या कहना चाहोगे हमें कमेंट कर जरूर बताएं।